तो आज की वीडियो में जानेंगे गट्टा पर्चा सॉल्वेंट के बारे में खोल कर देखेंगे इस बॉक्स को क्या-क्या मिलता है इसके साथ साथी साथ जानेंगे इसके composition और इसके uses के बारे में क्या-क्या different uses के होते हैं वह भी हम जानेंगे और कैसे इसको यूज़ करना है ये बात भी हम वीडियो में करेंगे और साथ ही साथ जानेंगे इसकी मार्केट प्राइस तो हेलो फ्रेंट्स मैं हूं दॉक्टर हरी शंकर सोनी भी दॉक्टर कलपेश चंद्रवनसी और आप देख रहे हैं इजी डेंटिस्ट तो चलिए अब देखते हैं इसको तो ये जो गट्टा पर्चा सॉल्वेंट है ये देख रहे हैं आप ऐसे पैक में आता है इसको भी हम खोल कर देखेंगे पहले इसके बॉक्स के कंटेंट को देख लेते हैं तो सबसे उपर लिखा हुआ है कार्वीन गट्टा पर्चा सॉल्वेंट यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके नीचे लिखा हुआ है डी लेमोनीन बेस सॉल्वेंट फोर गट्टा पर्चा रिमूबल गट्टा पर्चा रिमूबल के लिए इसका यूज होता है और जो कमपोईशन है इसका डी लेमॉनीन है तो मैं आपको बता दू यह जो डी लेमॉनीन होता है यह extracted orange oil से बनता है आगे पढ़ते हैं तो डी लेमॉनीन-based solvent for गट्टा पर्चा रिमूबल at the time of root canal retreatment जब हमको root canal retreatment की ज़रूरत पड़ती है तब इसका use होता है और uses देख लेते हैं also useful for removing all type of root canal filling material और as a cleaner for endodontic instruments तो गट्टा पर्चा के साथ साथ जितने भी root canal filling material है including zinc oxide eugenol cement इसको भी निकालने का यह काम करता है इसके लिए भी help होती है और जो endodontic instruments हमारे होते हैं उनको clean करने में भी इसका use करते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं लिखा हुआ है गट्टा पर्चा solvent और देखते हैं यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है 10 ml 10 ml की bottle इसमें आती है यहाँ पर manufacturer का नाम लिखा हुआ है फिर यहाँ पर सेम चीज तो चलिए अब इसको खोल कर देखते हैं तो देखते हैं इसके अंदर इसके अंदर आपको मिल जाता है कि instruction manual इसमें सारे instructions दिये होते हैं आप पढ़ सकते हैं composition इसमें दिया हुआ है product description, composition, indications, instructions for use कैसे use करना है और warnings और questions दिये हुए हैं अगर allergy हो जाए तो क्या करना है सारी चीजे इसमें लिखा हुआ है इसके साथ आपको मिलता है dropper इस dropper से आप gutta percha solvent को लेकर use कर सकते हैं अभी बात करेंगे कैसे use करना है इसको पहले bottle को देख लेते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है carvene gutta percha solvent 10 ml ऐसा black bottle में आता है तो इसका composition और usage मैंने आपको बता ही दिये हैं अब इसको use करना कैसे हैं उसकी बात कर लेते हैं तो जिस भी tooth का retreatment करना है गट्टा परचा निकालना है तो उसमें जो filling material है उसको निकालते हैं cavity तक हम पहुचते हैं उसके बाद cotton palette हम बना लेते हैं चोटा सा उस cotton palette में हम dropper से इस dropper से गट्टा परचा solvent ले लेते हैं उसको soak कर लेते हैं cotton को गट्टा परचा solvent में और उसको place कर देते हैं cavity में और उसके बाद उसके उपर हम लगा देते हैं temporary filling material और दो सी तीन दिनों के लिए इसको छोड़ देते हैं इसके बाद हम फिर से temporary material को निकालते हैं तब तक गट्टा परचा soft हो गया होता है फिर इसक प्राइस के बारे में तो इसमें आप देख रहे है MRP लिखी होई है क्लियर नहीं दिख रहा है 150 रुपीज बहुत महंगा नहीं है लेकिन बहुत ही सस्ता और यूसफुल प्रड़क्ट है री ट्रीट्मेंट में बहुत काम आता है 150 रुपीज का है और भी अलग-अलग कैसा लगा और कुछ सजेशन है तो वह भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो हैल्फुल रहा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दे शेयर कर दे अपने फ्रेंड्स के साथ हो जाने से पहले सब्सक्राइब करने नह भूले थैंक यू फ्रेंस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो